हेलो गाइस, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं geography class सिक्स का chapter number three, motions of the earth. तो अब चैप्टर को बिगिन करते हैं। इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग हर एक कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह समझते हुए चलेंगे। As you know that earth has two types of motion, rotation and revolution. जैसे कि हम सबको पता है कि अर्थ जो है दो टाइप का मोशन को मोशन करता है, पहला रोटेशन और दूसरा रिवॉल्यूशन। रोटेशन जो होता है वो अर्थ का मूवमेंट होता है और जो उसी के एक्सिस पे होता है, मतलब अर्थ जो है एक जगह पे घूमते रहता है। The movement of the earth around the sun in a fixed path और ऑर्बिट इज कॉल्ड रिवॉल्यूशन। जो मूवमेंट है अर्थ का जो अपने सन के गोल गोल घूमता है फिक्स पाथ या ऑर्बिट पे, उसको हम लोग रिवॉल्यूशन कहते हैं। हम लोग यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट, कंसेप्ट को समझ, समझते हैं कि बेसिकली ऑर्बिट और एक्सिस क्या होता है। ओके, तो ये देखिए यहाँ पे जो एक्सिस है, जो अर्थ को मतलब जितना भी अर्थ हम लोग पढ़े थे इसके पहले वाले ग्लोब चैप्टर में कि अर्थ जो है ना वो, वो एक एक्सिस पर डिपेंड करता है, जो थोड़ा तिरछा एक निडल जो है पास करता है। तो यही जो पॉइंट यहाँ पे नॉर्थ पोल साउथ पोल आपके बीच में आपको दिख रहा है, ये हम लोग का एक्सिस हो गया। ओके, ऑर्बिट क्या होता है कि जैसे कि ये यहाँ पे हम लोग फिगर देख रहे हैं, फिगर जो हम लोग को दिख रहा है इसके जो सराउंडिंग में ये जो हम लोग को ऐसे जो फिक्स पाथ दिख रहा है ना, उसको हम लोग ऑर्बिट बोलते हैं। सो आई होप आप लोग को ऑर्बिट और एक्सिस क्या होता है वो समझ में आ गया हो। ओके, तो, आ, जहाँ थे वहाँ चलते हैं। या तो अब रोटेशन और रिवॉल्यूशन में ये डिफरेंस होता है कि रोटेशन अपने एक जगह पे घूमता है और रिवॉल्यूशन सन के गोल गोल घूमता है। ओके, तो यहाँ पे हम फिर देखते हैं the axis of the earth which is imaginary line. Imaginary line मतलब हम लोग को नहीं दिखता है वो लाइन। तो जो एक्सिस है अर्थ का वो जो है ना ऑर्बिटल प्लेन से sixty six and half degree का एंगल बनाता है। ओके, तो ये हम लोग यहाँ पे उस, आ, वो चीज़ देख सकते हैं, जैसे कि ये हम लोग का, आ, ये जो अर्थ का फिगर है ना, यहाँ पे हम लोग का ये एक्सिस हो गया और ये ऑर्बिटल प्लेन हो गया। अब इस बीच के बीच में जो ये एंगल बन रहा है ना वो sixty six and half degree का एंगल बन रहा है। ओके, तो आपको इस ये यहाँ ये भी आई थिंक समझ में आ गया हो। तो plane formed by orbit is known as orbital plane. तो जो प्लेन ऑर्बिट जो फॉर्म करता है ना वो ऑर्बिटल प्लेन है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि देख रहे हैं यहाँ पे जो ये फिगर है ना, यहाँ पे ये जो गोल से जो हम लोग ऑर्बिट है और ये ऑर्बिट के नीचे जो प्लेन फॉर्म हो रहा है ना उसको हम लोग ऑर्बिटल प्लेन बोलते हैं। Okay, orbital plane. The earth receives light from the sun. Earth जो है रिसीव लाइट जो है सन से करता है। Due to spherical shape of the earth only half of its get light from the sun at a time. इसका स्फेरिकल शेप है अर्थ का, तो इसके कारण जो आधा पार्ट है ना वो लाइट रिसीव करता है, आधा पार्ट नहीं रिसीव करता है। The portion facing sun experience day while the other half of sun experience night. जो पोर्शन जो लाइट फेस करता है ना वहाँ सन एक्सपीरियंस जो एक्सपीरियंस करता है वो डे होता है, बाकी का जो बचा हुआ पार्ट जो होता है वो नाइट होता है। ओके, The circle that divide the day from night on the globe is known as circle of illumination. तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या होता है, जैसे कि हम लोग ग्लोब, जैसे कि यहाँ पर हम लोग ऐसे समझते हैं कि जैसे कि ये गुल, ये अर्थ हो गया, ओके। अब इसका जो आग, ये हाफ पार्ट है, आगे वाला पार्ट जो है ना वो सन से लाइट रिसीव कर रहा है, ओके। तो यहाँ पर डे होगा। अब बाकी जो पीछे का, पीछे का जो पार्ट है वहाँ तक सन का लाइट नहीं पहुँच रहा है, तो ऑब्वियसली वहाँ नाइट होगा। तो यहाँ उसको मतलब यहाँ पे जहाँ तक डे और नाइट का जो बॉर्डर बन रहा है ना, उसको हम लोग कहते हैं circle of illumination, okay. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। The circle does not coincide with the axis you see in the figure 3.2। The circle जो है ना वो एक्सिस और सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कोई एक जगह नहीं होता है। जैसे कि हम लोग यहाँ इस फिगर में, इस फिगर में देख, इस फिगर में देख सकते हैं कि ये जो है ना वो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन को जो स्ट्रेट लाइन है वो शो कर रहा है, जबकि हम, हम लोग देखें कि एक्सिस जो है वो तिरछा गया हुआ है। तो ये दोनों एक लाइन नहीं है, ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट लाइन है। यहाँ पे हम लोग को ये बताने का कोशिश कर रहा है। The earth takes twenty four hour to complete one rotation around its axis. जैसे कि हम लोग को पता है कि एक दिन में अर्थ एक बार घूमता है, इसलिए हम लोग दिन और रात दोनों एक्सपीरियंस कर लेते हैं। तो अर्थ, अर्थ जो है ना ट्वेंटी फोर आवर्स एक रोटेशन कंप्लीट करने में लगाता है, ओके। और the period of rotation is known as earth day. जो पीरियड होता है रोटेशन का उसको हम लोग अर्थ डे कहते हैं। This is daily motion of the earth, और ये डेली मोशन होता है अर्थ का। यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स दिया हुआ है, लेट्स डू, इसको देख लेते हैं। इसको आप लोग घर पर ट्राई कीजिएगा कि क्या होता है। यहाँ पर बेसिकली बताया गया है कि यहाँ पे एक बॉल, बॉल लेना है, उस पर एक जगह है, उसको हम लोग टाउन एक्स, टाउन एक्स को लोकेट करना है, ओके। और यहाँ एक कैंडल भी लेना है। अब उसको क्या करना है, कैंडल को कहीं पर रख के ऐसा रूम को जहाँ डार्क हो वहाँ पे उसका बॉल को रखना है। वहाँ उस समय हम लोग नोटिस करेंगे कि जो हाफ बॉल है ना वो लाइट एक्सपीरियंस कर रहा होगा और हाफ जो है डार्क एक्सपीरियंस कर जो, और जो टाउन हम लोग को टाउन एक जो लोकेट किया है उसको हम लोग डार्क साइड में रखना है। फिर हम लोग को उसको लेफ्ट टू राइट घुमाना है, ओके, लेफ्ट टू राइट घुमाना है। इससे क्या होगा ना, जो टाउन एक्स है ना वो धीरे धीरे जो है रोशनी की तरफ जाएगा। तो उसी तरह वो पहले है ना सनराइज़ को एक्सपीरियंस करता है। यहाँ पर अर्थ को भी बॉल और कैंडल को सन लेके ये चीज़ को समझाया गया है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है हम लोग से कि अगर क्या होता, what would happen if the earth did not rotate, कि अर्थ घूमता ही नहीं। तो इसका बेसिकली ज़रा कि जो पोर्शन जो सन की तरफ फेस करता वहाँ हमेशा देर रहता, ओके। और वहाँ क्लाइमेट जो होता है वार्म होता उस रीजन का, और जो अदर हाफ है वहाँ डार्कनेस होता और फ्रीजिंग कोल्ड होता, वहाँ ठंड का मौसम होता। Life would not be possible in such extreme condition. और सही बात भी है, लाइफ जो है ना उस कंडीशन में, वैसे एक्सट्रीम कंडीशन में सर्वाइव नहीं करेगा। अब सर्वाइव भी कैसे करेगा कि सनलाइट का भी ज़रूरत तो सब सभी को होता है। अब ट्रीज जो है हम लोग पढ़े कि फोटोसिंथेसिस यूज़ करते हैं खाना बनाने में, वहाँ वहाँ पे सनलाइट का यूज़ होता है। अब बिना सनलाइट के जब पेड़ ही नहीं रहेंगे तो फिर आ, इंसान कहाँ से रह जाएगा? ओके, तो ये हम लोग पढ़े। फिर यहाँ पे हम लोग देखते हैं the second motion of the earth around its orbit, मतलब कि जो ऑर्बिट पे जो घूमता है ना अर्थ सन के गोल गोल, उसको हम लोग रिवॉल्यूशन बोलते हैं। ये take three sixty one by four, मतलब three sixty one by fourth days one year to revolve around the sun, कि ये इतना three sixty one by four days लेता है कोई सन के घूमने में। इसलिए जो थ्री सिक्सटी फाइव डेज जो होता है ना उसको हम लोग एक ईयर में कंसिडर करते हैं, और जो वन बाई फोर्थ है ना उसको हम लोग जो सिक्स आवर जो होता है ना उसको में उसको हम लोग इग्नोर करते हैं। और इसको और ये इस, और यही जब हम लोग का जो सिक्स आवर जो चार साल में पता है ट्वेंटी फोर आवर्स बन जाता है, इसीलिए एक साल हम लोग का लीप ईयर आता है जिसमें हम लोग का twenty nine twenty nine days होता है फरवरी में, वहाँ पे एक ऐड हो जाता है। जैसे कि यहाँ बता रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे भी, यहाँ पे भी वही चीज़ कर रहा है, six years saved every year, six years इसको सेव किया जाता है और इसको ऐड कर दिया जाता है मंथ ऑफ फरवरी में। Thus every fourth year February है twenty nine days instead of twenty eight. Such year of thirty six days, जो ईयर थर्टी सिक्स डेज का होता है उसको हम लोग लीप ईयर कहते हैं। ओके, तो हम लोग को फाइंड करिए हम लोग का नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर कब होगा। सो हम लोग इस फिगर को, सो हम लोग इस फिगर को समझने की कोशिश करते हैं कि ये फिगर बेसिकली शो क्या कर रहा है, रिवॉल्यूशन। ये फिगर में बेसिकली अर्थ को रिवॉल्व करते हुए दिखाया गया है, जिसमें अर्थ जो है वो गोल गोल सन के घूम रहा है और इसमें से उसका क्या इफेक्ट सीजन पे पड़ता है वो हम लोग नोटिस करते हैं। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारा सन, सन है। ओके, इसके बाद ये हम लोग का जो, जो ब्लू ब्लू दिखाया गया है वो अर्थ का दिखाया गया है। तो हम लोग यहाँ से बेसिकली स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे तो ये जो ब्लू ब्लू दिखा रहा है ये अर्थ को दिखा रहा है। तो हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं बेसिकली कि कहना क्या चाहता। तो ये जो अर्थ है ना, यहाँ पे देखिए सनलाइट का जो लेज है ना वो इस एरिया पे, इस ईयर पे डायरेक्टली पड़ रहा है। तो यहाँ पे समय नॉर्दर्न सोमस्टीम, तो जो ये वाला पार्ट है ना, ये वाला, वहाँ पे सनलाइट डायरेक्ट पड़ने से वो, वो जो एरिया है ना वो समर फेस करेगा। और ये ट्वेंटी वन जून का मंथ होता है जिस टाइम जो ये एरिया है ना वो नॉर्थ वाला जो हम लोग का है वो summer face, summer season face करता है। और जो विंटर सीजन है जहाँ पे ये हम लोग देख सकते हैं, या ये हम लोग का विंटर सीजन, विंटर सीजन एक्सपीरियंस करता है। उसी तरह से इस साइड देखते हैं तो इस साइड सन का सन का रेज जो है ना वो इस साइड पड़ता है। तो इस समय जो है ना जी अर्थ जो है तो घूमते घूमते इस समय यहाँ पे साउथ वाला पार्ट होता है ना वो आ जाता है। तो साउथ पार्ट इस टाइम जो है ना यहाँ पे वो हम लोग का समर फेस कर रहा होता है, और जो नॉर्थ पार्ट जो इस साइड आ गया है वो हम लोग का विंटर फेस कर रहा होता है। ओके, तो इसको हम लोग विंटर सॉलिस्टिक बोलते हैं। और यहाँ पे हम लोग का ये ऊपर नीचे देख लेते हैं तो यहाँ पे हम लोग का ये दोनों में क्या होता है ना कि देखिए पोल के पास यहाँ पे ना सनलाइट रिसीव होता है। Twenty one March twenty three सितंबर ये जो मौसम होता है ना, एक, एक twenty three March twenty one March को स्प्रिंग होता है नायर और ट्वेंटी और यहाँ पे ऑटम होता है, यहाँ जहाँ ज़्यादा ठंडा होता है ज़्यादा गर्मी होता है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं समझ में आ रहा हो तो लोग कमेंट में अपने क्वेरीज को डाल सकते हैं, आपको आंसर श्योरली मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखते हैं it is it is clear that earth is growing around the sun in elliptical orbit. The earth जो है ना वो अराउंड जो सन के गोल घूमता है ना, इसका इलिप्टिकल इलिप्टिकल ऑर्बिट होता है। Notice that throughout the orbit earth is inclined in the same direction, कि ये अर्थ इंक्लाइन की थोड़ा क्या बोलते हैं, झुका हुआ रहता है सेम डायरेक्शन में, जो हम लोग देखे थे। Year is usually divided into year, जो हम लोग का ईयर है ना वो सम, समर, विंटर, स्प्रिंग और ऑटम सीजन में डिवाइड होता है। Season changes due to change in the position of earth under around the sun. तो जैसे कि हम लोग देखें कि सीजन जो चेंज होता है ना वो अर्थ का, अर्थ का पोजीशन चेंज होता है जो अराउंड जो सन में, उस, उसके कारण यहाँ पे हम लोग का चेंज होता है। ओके, यहाँ पे देखते हैं look at the figure, look at figure three point three, जो ऊपर हम लोग फिगर देखे थे, you will see that twenty first June, हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट जून सबसे पहले फिर हम लोग डिस्कस किए थे अर्थ का पोजीशन, वहाँ पर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो होता है वो सन के थोड़ा झुका हुआ रहता है। इसके कारण क्या होता है, जो, जो सन का रेज होता है ना वो डायरेक्टली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में पड़ रहा होता है। ओके, तो इसका रिजल्ट होता है ना कि जो ये, जो ये एरि-, जो ये एरियाज होता है ना वो ज़्यादा हीट को रिसीव करता है, और एरिया जो नियर द पोल होता है वो लेस रिसीव करता है the rays of the sun and slanting, क्योंकि वहाँ पे सन का रेट है ना वो थोड़ा स्लैंट हो जाता है, जिसके कारण हम वहाँ पे जो एरिया होता है वो लेस हीट रिसीव करता है। North pole is inclined towards the sun and place beyond the Arctic circle, experience continuous six month days for daylight for six month. Okay, तो यहाँ पे क्या है ना कि नॉर्थ पोल जो होता है ना वो टिल्ट होता है उस टाइम सन की तरफ। Okay, beyond the Arctic circle, तो वो जो है ना कि सिक्स मंथ कंटिन्यूसली जो होता है ना वो दिन फेस करते रहता है। जैसे कि आपको हम लोग आ, बता आ, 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 समझाते हैं कि यहाँ पे क्या होता है। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे फिगर में ये जो देख, ये जो फिगर है हम लोग यहाँ पे इसको देखते हैं। तो ये जो हम अर्थ है ना, उसका जो ये वाला पार्ट होता है वो झुका हुआ रहता है। तो सन का ये वाला लाइट है ना, ये भी घूमेगा, जो भी घूमेगा, बट इसका वो पोजीशन तो सेम रहने वाला है ना, वो तो आगे पीछे वाला चेंज होता है। तो इसी कारण क्या होता है ना कि वो जो है ना कंटिन्यूस कंटिन्यूस जो है एक डे लाइट सिक्स मंथ तक एक्सपीरियंस करता है। Okay, since a large portion of the northern hemisphere is getting light from the sun, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का जो लार्ज पोर्शन होता है गेटिंग लाइट होता है वो सन से रिसीव कर रहा होता है। और उस टाइम समर होता है नॉर्थ, उस रीजन में नॉर्थ ऑफ द इक्वेटर में, इक्वेटर का जो नॉर्थ वाला पार्ट होता है ना, वो उस समय वहाँ पर समर सीजन चल रहा होता है। Okay, the longest day and the shortest night at this place, मतलब जो समर सोलिस्टिस हम लोग पढ़े थे कि जिस समय सबसे ज़्यादा लंबा डे होता है, सबसे शॉर्ट नाइट होता है, वो होता है ट्वेंटी फर्स्ट जून को। इस टाइम जो होता है southern hemisphere all condition reverse, southern hemisphere जो होता है उस टाइम का उसका कंडीशन पूरा बिल्कुल उल्टा होता है। जैसे कि यहाँ पे लॉन्गेस्ट डे है तो वहाँ पे लॉन्गेस्ट नाइट होगा, शॉर्टेस्ट नाइट है तो वहाँ पे साउदर्न हेमिस्फीयर में शॉर्टेस्ट डे होगा। ओके, अब वहाँ विंटर सीजन होता है और नाइट जो होता है लॉन्गर देन द डेज होता है, नाइट ज़्यादा बड़ा होता है डेज से। ओके, और इस पोजीशन हम लोग अर्थ को बोलते हैं summer solstice. Okay, on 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 twenty twenty second December Tropic of Capricorn, मतलब ट्वेंटी टू दिसंबर को जो हम लोग पढ़े थे नेक्स्ट पोजीशन, वहाँ पे जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न रिसीव कर रहा होता है सन से डायरेक्ट लाइट। इसके कारण क्या होता है ना कि साउथ पोल, क्योंकि साउथ पोल जो होता है ना वो टिल्ट हो जाता है सन की तरफ, तो ऐसे sun ray sun rays falls vertically on Tropic of Capricorn, Tropic of Capricorn पे सनरेज जो है डायरेक्टली फॉल कर रहा होता है। Large portion of the southern hemisphere get light, और उसके कारण साउदर्न हेमिस्फीयर का जो लार्ज पोर्शन ऑफ लाइट रिसीव कर रहा होता है। Therefore summer in northern hemisphere, southern sorry sorry summer जो होता है साउदर्न हेमिस्फीयर में होता है, जहाँ पे हम लोग का लॉन्गर डेज होता है और शॉर्टर नाइट्स होता है। The reverse happening in north hemisphere, और उसका वही उल्टा होता है कि नॉर्थ हेमिस्फीयर में होता है। This position of earth is called winter solstice, और ये जो पोजीशन होता है हम लोग उसको विंटर सोलिस्टिक बोलते हैं। Do you know the Christmas is celebrated in Australia in the summer season? जैसे कि हम लोग की कंट्री में जो क्रिसमस होता है वो विंटर सीजन में सेलिब्रेट किया जाता है, बट ऑस्ट्रेलिया में विंटर सीजन जो होता है ना वो हम लोग समर सीजन में सेलिब्रेट होता है।
On twenty on twenty first March and twenty September twenty third direct rays of sun fall on the equator. इस समय क्या होता है ना कि सन का जो ट्वेंटी फ़र्स्ट मार्च और ट्वेंटी थर्ड सितंबर को सनरेज होता है ना इक्वेटर पर डायरेक्टली फॉल कर रहा होता है। इस, इसका क्या होता है कि neither of the pole tilted toward the sun, इसके कोई कोई पोल जो होता है सन की तरफ़ टिल्ट नहीं किया हुआ होता है। So the whole earth experience equal day and night. तो इस समय क्या होता है जो पूरा अर्थ होता है ना इक्वल डे एंड नाइट को एक्सपीरियंस कर रहा है, जिसको हम लोग इक्विनॉक्स बोलते हैं। Okay, on twenty three September it is autumn season in the northern hemisphere. Twenty three September को ऑटम सीजन होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और स्प्रिंग सीजन होता है साउदर्न हेमिस्फीयर में। ओके, और इसका अपोजिट केस, अपोजिट केस होता है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को। ओके, जब स्प्रिंग होता है नॉर्दर्न, नॉर्दर्न, जब स्प्रिंग होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और ऑटम होता है साउदर्न हेमिस्फीयर में। This you find that there are days and night changes in the season because of the rotation and revolution of the earth. हम लोग देख लिए कि यहाँ पर डे एंड नाइट और सीजन जो होता है कैसे चेंज होता है rotation and revolution of the earth पे। तो ये हम लोग का चैप्टर ख़त्म हो गया। आपको किसी भी तरह का क्वेरीज हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, आप लोग को एक दिन के अंदर आंसर दे दिया जाएगा। So that's all, thank you and have a nice day.